आज हम खांडवी बनाएंगे, खांडवी मुख्यता एक गुजराती डिश है, खांडवी खाने में बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी होती है, खांडवी कम समय में बन जाती है और थोड़ी ही प्रैक्टिस के साथ आप आसानी से खांडवी बना सकते हैं, तो आएए शुरू क करते हैं, खांडवी के लिए बेशन और दही दो मेन इंग्रीटियंट्स है थोड़ा सा पानी हम इसमें दाल लेते हैं और जो इससलो दर्हा ओं लेंगे, खांडवी में जो हम दही और बेशन लेते हैं वो बराबर मात्रा में लेते हैं, आद़ा चमच नमक, चोथाई चम्मच करीब हल्दी, हल्का सा बुना हुआ जीरा, एक चम्मच चीनी, चीनी आप नहीं डालना चाहें तो ना भी डालें, मुझे खांडवी में हल्का सा मीठा पसंद है, इसलिए मैं चीनी यूज कर रहे हूं, आधी चम्मच अद्रप का पेस्ट, आधी चम जाहले, आधाणायों को मिला लेंगे, और इनने थाट एक मिक्सर में पीसलें यूज कर रहा, इलमो लेंगे मगए थोड़ा पानी निकाल सलेगे, निकाल लयो और इसको पीसलें, इसको बैटर को में एक जार में डाल को छीएप शाएप कीलेную बहलो ब्लूसी में इतरोशा पूरा मिक्स्चर एक अच्छे से पूरा इस तरह से पानी की हल्प से पानी हमें एक्स्ट्रा पानी नहीं लेना है हमने जो एक कप पानी लिया था उसी पानी पूरी तरह कर रहे हैं आपे मिक्सर में पीसेंगे तो जो हमारे सारे कन बेसन के पूरी तरह से निकल जाएँगे आप चाहोई तो चमप से भी चला सकते आँए बाकि बचाहवा पानी भी हम इसमें एड़ कर देंगे इक पैन को गर्म कर लेंगे इसमे जो हमने मिक्सच बनाया था बेसन का बैटर जो है वो इस पैन में डाल देंगे और इसे धीमी आज पर लगातार चलाते हुए पकाएंगे अगर हम तेज फ्लेम पर बैटर को पकाते हैं तो बेसन में लंप सा जाएंगे गैस की flame कम ही रखेंगे और बैटर को हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे आप देख सकते हैं कि हम ने जो पैन लिया है हो चोड़े मुका है इससे जो हमने बैटर लिया है वो जल्दी पक जाएगा आप देख सकते हैं बैटर धीरे धीरे गाड़ा हो रहा है काफी गाड़ा हो चुका है इसे थोड़ी देर तक और चलाएंगे तो यह और गाड़ा हो जाएगा क्लिखाय बेशन गाड़ा हो चुका है आप देख सकते हैं कि कड़ाई को छोड़ने लग गया इस तरह इसने पैं को छोड़ना शुरू कर दिया यह पूरी तरह पक चुका है, गैस को हम बन कर देंगे और इसे जल्दी से थाली पे निकालते हुए फैला लेंगे, थाली को हमने पहले से चिकना करके रखा हुआ है, फ्लेम को बन करके, हम थोड़ा सा बैटर इस तरह से, प्लेट पर निकाल कर, बचे हुए गोल को दब कर र इसको मैं पतला पतला फैलाना है, हमने करीब अधा टोरी बेसन लिया था उतने बेसन में हमने जो घॉल बनाया उसको हमने करीब 4 थाली पर फैला लिया है, अब हम इसे 3-4 मिनिट के लिए ठंडा होने देंगे, उसके वाद इसे काज लेंगे, तब तक हम चौक को त्यार कर एक पैन में दो टेबल स्पून तेल ले लेंगे, तेल गरम हो चुका है, इसमें राई के दाने, फोड़ा सा पिल, गयास की फ्लेम बन कर देंगे, इसे हल्का सा पका कर, इसमें एक हरी मिस्टाल देंगे, तीन-चार मिनट हो चुके हैं और खांडवी भी ठंडी हो चुकी है, इसे हम चाको की सायता से इस तरह काट लेंगे, और चाको की सायता से इस तरह हलके हाथ से उठाकर, और दोनों उगलियों की हल्प से इस तरह से इसे, फोल्ड करते जाएंगे यह हमारी खांड भी तैयार हो गई है इसी तरह हम चाको के हैल्फ से सारे रोल्स को फोल्ड कर लेंगे खांड भी तैयार हो चुकी है इसके ओपर हम छॉंक डाल देते हैं इस तरह हम इस पर थोड़ा थोड़ा सा छॉंक डाल देंगे थोड़ा कच्चा नारियल खांडवी के ओपर जो नारियल डाते हैं वो ताजा नारियल होता है और थोड़ा सा हरा धनिया खांडवी सर्व करने के लिए तयार है और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए